मैं लोगसभा के माननी अध्यक्ष आदर्निय श्री ओम बिर्ला जी से निवेदन करता हूँ कि वे कृपया इस सभा को संबोधित करने की कृपा करें। माननी अध्यक्ष लोगसभा श्री ओम बिर्ला जी। नमस्कार भारत की लोकतांतिक आस्ता के पतीक हमारी संसत के इस निवनवनित भौर में के लोकापन समारों में भारत के यसवस्वी प्रधानमंती माननी नहिंदर मोधी जी। राज्यसभा के उपसभापती डाक्टर हरवंश जी। गनवान्य अथितिगं देवियों और सज्जनों। मैं आप सभी का हारदिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। आजादी के अमरतकाल में संपून राष्ट, आजिस, महत्पून और एत्यासिक्पल का साक्षी बन रहा है। मैं मानिये प्रधानमंती जी को सादुवाद देता हूँ। जिनके धर्स अंकल्प और प्रेरक मारदशन से संसत का ये नया भोवन धाई वर्षे भी कम अबदी में बन कर तयार हूँ। मैं उन हजारों शर्मिक भाई बैनों को नमन करता हूँ, जिनकी निरंतर शर्म साधना और कठिन परिश्रम से ये भागिरत प्रयास पुरा हुआ। कोविड महामारी के कठिन समय में हमारे शर्मिरों ने अपने करतेओं के पृति अध्भूत समर्पन दिखाया, जिसके कारण राष्ट का ये सामुई संकल्प सिद्ध हुआ। जनपतिनिती, जनित और जनता का सेवा भाव के रुप में काम करते हैं। पिछले साथ दश्कों से संसत के अंदर हमारे विद्वान नेताओं और सांसुदों की उतकर्ष्ट चर्चा और समवाज से जनता की समश्चाओं का समाधान किया गया। और महत्पुन कानून भी बनाए जिससे लोगों के सामाजिक आर्थिक जीवन में व्यापक परिवर्तन हुआ। हमारा लोगतंत और अधिक शर्शक्त हुआ। इस अउसर पर मैं उन्स सब का भी आभार वेक्त करता हूं। लोगसवा में मेरे पुर्वती अध्यक्ष ने सदन की गरिमा और प्रतिष्टा बढ़ाने में समर्पित भाव से योगदान दिया। उनका भी मैं सादुवात व्यक्त करता हूं। भारत विश्व का प्राचिंतम लोगतंत है। संपूर्ण विश्व में लोगतंत की जन्री के रूप में हमारी पेचान है। संस्लिय लोगतंत की इस यात्रा में हमने सद्नों की अच्छी परंप्राएं और परपाटियां इस्तापित की है। हमारी निर्वाजन प्रक्रिया के कुशल पारदर्शी और विशश्निय प्रभंदन के कारण लोगों का विश्वास लोगतंत के प्रती और बड़ा है। इस अम्रत काल में भारत की प्रतिष्टा विश्व में बड़ी है, सम्मान बड़ा है। आज लोगतंतिक मुल्यों के साथ-साथ वेश्चिक चुनोतियों के समाधान के लिए विश्व भारत की ओर देखता है। भारत की संसद लोक्तान्तिक व्यस्ता का स्रोच किंद है। लोक्तान्तिक प्रक्रियाओं में जनता की बड़ती भागिदारी इस सत्य को रेखांकित करती है। लोक्तान्त हमारे इतियास की बहमुल्य धरवर है। लोक्तान्त हमारे वर्तमान की तागत है। लोक्तान्त हमारे संदिम भाईश का आधार है। हमारी संसद, घरेलू और वेश्चिक चुनोतियों को अवसर में बदलने का सामर्थ रखती है। विरता में एकता भारत की शक्ती है। यही शक्ती संसद में भी डश्टिकत होती है। जहां शेत्रिये तता विचारधाराओं की भिन्ता के बाद जूत, सांसदगद, राश्टित के विशों पर एक स्वर्व में अपनी बात को रखते हैं। यही हमारी लोक्तंत की तागत है। भारत की संसद इस प्राचीन राश्ट की गौरोपूर्ण लोक्तंत विरासत की कस्टोडियन है। हमारा वर्तमान संसदभौन, भारत की संता प्राप्ती तता सविधान निर्मान से लेकर अनेक एत्यासिक घटनाओं का शाक्षी रहा है। इसलिए अपनी अनमोल धरोर को सम हाल का रखना भी हमारा दायत है। पिछले वर्षों में पक्ष विपक्ष के मान्य सदश्यों ने कई आउसरों पर संसद के नए भावन के निर्मान की आउश्रक्ताओं को मसूस किया था। इसी परिपेक्ष में राज्यसभा और लोगसभा दोनों सद्नों ने मान्य किया। मैं प्रधानमंती जी का पुना आभार विक्त करता हूं। जिनोंने मान्य सदश्यों की भावनाओं का सम्मान करते हुए इस आग्रह को ततकाल स्रिकार किया और इतने कम समय में इसको साकार भी कर दिया। हमारे इतियास की एक महत्पून धरोर सेंगोल को अध्यक्षपीट के समीप इस्तापित कर मान्य प्रधानमंती जी ने इतियासिक परमप्राओं के सम्मान एउन नियायपूर्ण एउन निश्पक्षाशन के प्रति अपने संकल्प को दोराया है। ये नवनवित भौन हमारी समध संस्कती प्राचीन विरासत एउन आधुनिक आकानशाओं का अध्भूत संगम है। नए भौन में माने सदस्ट गन नई तक्नीकी प्रोध्योगी के उप्योग करके अपनी कारिकुशलता को बड़ा पाएंगे। नए वातारण में नए विचारों का सरजन होगा ऐसा मेरा विश्वास है। हमारे नए भौन में उड़जा सरक्षन, जल सरक्षन, ग्रिन टेकनोलोजी, परियावन अनकूलता की विशिष्टा का समागम है। ये भौन वास्तो शिल्फ कला व संस्कृति का अध्भूत उधारन है। इसमें संपूर्ण भारत की उत्कुष्ट वो भीतापूर्ण संस्कृतिक विरासत के दर्शन होंगे। इस भौन में प्रतेक भारतियों को अपने अपने राज्य की संस्कृति की जड़क भी दिखेगी। इसलिए मेरा मान्य संसद मित्रों से अन्रोध है। हम संसद में जब नए भौन में प्रवेश करें तो नए संकल के साथ प्रवेश करें। हम लोगतंत की अच्छी प्रंप्राओं को आगे बढ़ाएं। हम संसदी अनुशाशन मर्यादा और गरिमा के नए मांडंड इस्तापित करें। ताकि विश्व की लोगतंति संस्ताओं के लिए भारत की लोगतंति संस्ता आदर्श बन सके। मुझे पुन्ड विश्वा से नए वातारण में हम सब मिलकर अधिक उड़जा के साथ रशनात्वक वश्वक शकारत्वक चर्चा के महध्यम से एक शेष्ट और विक्सित भारत का निर्मान कर सकेंगे। आप सबका पुना बहुत बहुत अभिनंदन। झाल